कौन होता है ट्रेडर एंड क्या आप एक ट्रेडर हैं? लॉसेस से ना डरो तो ट्रेडर हो तुम, ड्रॉडाउन फेज से ना घबराओ तो ट्रेडर हो तुम। दुनिया के सबसे मुश्किल प्रोफेशन को चुनो एंड फिर भी खुशी खुशी रोज इसी प्रोफेशन में वापस से आओ एंड ट्रेड लो तो ट्रेडर हो तुम। Hi everyone, hope everybody is doing good. स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। आज है second of May, May month का पहला ट्रेडिंग सेशन, जहां पे हमने पहली यहां पे निफ्टी में एक्सपायरी ट्रेड की थी। वेल, मैंने क्यों बोला कि लॉसेस अगर आप नहीं घबराते तो आप ट्रेडर हैं, ड्रॉडाउन फेस आप देख सकते हैं तो आप ट्रेडर हैं। दुनिया के सबसे मुश्किल प्रोफेशन को आप चुनते हैं तो भी विद फुल गट्स एंड पूरी खुशी खुशी आप हर रोज आते हैं मार्केट में ट्रेड करते हैं तो आप एक अच्छे सक्सेसफुल ट्रेडर कहलाते हैं। बिकॉज स्टॉक मार्केट में losses are part of the business, कुछ भी हो जाए लॉसेस को आप अवॉइड नहीं कर सकते। एंड ये चीज आप जितनी ज्यादा जल्दी समझ लेंगे उतना ज्यादा बेटर होगा आपको एक अच्छा सक्सेसफुल ट्रेडर बनने से। वेल, मुझे रोज इतने सारे मैसेज आते हैं मेरे व्हाट्सएप नंबर पे, इंस्टाग्राम पे कि मुझे इतना नुकसान हो गया, मैं बर्बाद हो गया, अब मैं आगे की ट्रेडिंग कभी नहीं कर पाऊंगा। जिनके मन में ये कभी भी थॉट आता है ना कि उनको इतना नुकसान हो गया एंड वो आगे कभी ट्रेडिंग नहीं कर पाएंगे, मैं लिख के दे सकता हूं वो जेन्युइनली कभी ट्रेडर नहीं बन पाएंगे। अगर आपको एक अच्छा सक्सेसफुल ट्रेडर बनना है एंड, एंड लॉन्ग रन में अच्छा पैसा कमाना है, सबसे बड़ी चीज जो यहाँ पे जरूरी है वो है आपको मार्केट में टिके रहना है। आप कोई भी सक्सेसफुल उठा के देख लीजिए, यूट्यूब में इतने सारे सक्सेसफुल यहाँ पे ट्रेडर की स्टोरीज है, आप किसी की भी स्टोरी देख लीजिए, हर ट्रेडर का हो सकता है बैकग्राउंड अलग हो, वो अलग-अलग लैंग्वेजेस बात करते हो, वो अलग-अलग उन्होंने पढ़ाई की हो, अलग-अलग उनकी कैपिटल हो, लेकिन सबकी सिर्फ एक ही बात कॉमन रहती है कि वो सब मार्केट में लंबे टाइम के लिए टिके रहे। ऐसा कोई भी ट्रेडर आपको नहीं दिखेगा जो छह महीने साल भर में करोड़पति बन गया हो। हर ट्रेडर ने यहाँ पे पांच साल दस साल दिए मार्केट में एंड वो रिलीजियसली मार्केट में बस टिका रहा, इसी वजह से वो अच्छे एक सक्सेसफुल ट्रेडर बन पाया। वेल, मैं इतनी बड़ी स्टोरी, मैं इतना एक्सप्लेनेशन इसलिए दे रहा हूं बिकॉज कल रात मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे एक अननोन कोई बंदा है जिसका मुझे मैसेज आया था, जिसका मैं नाम बिल्कुल भी रिवील नहीं करूंगा, and he was completely suicidal because उन्होंने इतना ज्यादा बड़ा लॉस कर दिया था just because of option trading. वो पता नहीं कोई कौन सी, अ, फलाना टेलीग्राम ग्रुप है, उस पर उन्होंने ज्वाइन कर लिया, उन्होंने paid membership Lee and he lost a very big amount. Well, उनसे मैंने पर्सनली बात की, मैंने उनको पर्सनली कॉल भी किया because he was like really depressed. मैंने उनसे अच्छे से पर्सनली बात की एंड अब now he is fine and, and उनकी परमिशन से ही मैं यहाँ पे उनके बारे में बता रहा हूँ, ताकि अगर ऐसे और भी कोई लोग हैं जो यही सेम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, उनको ऐसी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी। ट्रेडिंग अगर आप कर रहे हैं डेफिनेटली आपको लॉस होंगे, उसको आप बिल्कुल भी अवॉइड नहीं कर सकते। बट यहाँ पे जो भी आप लॉस ले रहे हैं आपको पता होना चाहिए कि आप कितना लॉस ले रहे हैं एंड ऐसा आपको कोई ट्रेड नहीं लेना कि एक दो ट्रेड में ही आपकी पूरी कैपिटल यहाँ पे वाइप आउट हो जाए। सो, जिनको भी ऐसा कोई थॉट आता ना, प्लीज मुझे आप मेरा व्हाट्सएप नंबर भी दिया हुआ है, मेरा इंस्टाग्राम भी है, मुझे आप वहां पे मैसेज करिए and I will be really happy to help you. कैसे भी अगर मैं आपको मॉरली यहाँ पे सपोर्ट कर सकता हूँ, मैं आपको समझा सकता हूँ, तो प्लीज मुझे मैसेज करिए, मैं आपको डेफिनेटली समझाऊंगा एंड मैं आपको एक राइट पाथ दिखाने की कोशिश करूंगा।
बिकॉज ये सिचुएशन मेरे साथ भी आई थी, बिकॉज मुझे नहीं मालूम था मैं क्या कर रहा हूँ ट्रेडिंग में, कैसे कर रहा हूँ, एंड उस समय मुझे गाइड करने के लिए कोई नहीं था। लेकिन अभी आप सबके पास मैं हूँ एंड आपको कोई भी डाउट है बिना हिचकिचाए मुझे आप कभी भी बताइए एंड मैं जरूर आपकी हेल्प करूंगा। सो, आज था थर्सडे, निफ्टी एक्सपायरी का दिन एंड हमने ट्रेड लिया एंड हमें भी आज लॉस हुआ है। वेल, ये मैंने स्टोरी मैंने आज इसीलिए सोचा बनाने का बिकॉज मुझे ये दिखाना था कि मुझे भी यहाँ पे लॉस हुआ है, बट इट इज फाइन। मेरे चेहरे पे देखिए कितनी बड़ी स्माइल है एंड मुझे ऐसी कोई दिक्कत नहीं है बिकॉज हमें मालूम है कि मार्केट कल भी खुलेगी, मार्केट परसों भी खुलेगी, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। हम बस अपनी स्ट्रैटेजी को फॉलो करते रहेंगे, अपनी स्ट्रैटेजी को दिन रात उस पर मेहनत करके ट्वीक करके उसको और ज्यादा स्ट्रॉन्ग करेंगे ताकि मार्केट में हम इसमें अच्छा रेगुलर पैसा कमा पाए। लॉसेज होंगे, लॉसेज को हम अवॉइड नहीं कर सकते। आपने, आपको अगर याद होगा, अगर आप मेरी वीडियोस रेगुलरली फॉलो करते हैं, पिछले महीने जो मैंने अप्रैल मंथ है उसमें मैंने दो या तीन बहुत ज्यादा बड़े-बड़े लॉसेज भी किए थे, but it was fine. Obviously psychology wise थोड़ा माइंडसेट के हिसाब से थोड़ी सी दिक्कत होती है, बट ओवरऑल अगर आप देखेंगे हमने चार परसेंटेज के आसपास प्रॉफिट भी निकाला है। इट इज फाइन. अगर लॉस भी हो जाता है कोई दिक्कत नहीं है भाई, इतनी ज्यादा कोई, इतनी ज्यादा कोई ऐसी टेंशन नहीं लेनी है, एकदम रिलैक्स रहना है, जो होगा देखा जाएगा। सो, आज निफ्टी अगर आप देखेंगे एकदम दिमाग खराब था बिकॉज इतना ज्यादा कंफ्यूजिंग था। वेल, अब जो मैं स्ट्रेटजी फॉलो करता हूँ ना, उसमें या तो मार्केट बहुत ज्यादा साइडवेज रहे या मार्केट एक तरफ की डायरेक्शन दे दे, लेकिन जब भी मार्केट कंफ्यूज रहेगी उस स्टेज पे मुझे यहाँ पे ज्यादा लॉस हो सकता है बिकॉज वो कंफ्यूजिंग स्टेज में मेरी स्ट्रेटजी मैं झेल नहीं पाता। बिकॉज आज निफ्टी कंप्लीटली कंफ्यूज थी, मार्केट गैप डाउन खुली थी, पहले कंटिन्यूसली ऊपर जाती है, फिर वापस से कंटिन्यूसली फॉल करती है, फिर ऊपर जाती है, फिर कंटिन्यूसली फॉल करती है। सो जो ऊपर नीचे ऊपर नीचे की इतनी ज्यादा मूव थी, इसकी वजह से इतनी ज्यादा कंफ्यूजन थी मार्केट में एंड बार बार यहाँ पे सभी के स्टॉप लॉस हिट हो रहे थे। अगर किसी ने भी यहाँ पे डायरेक्शनल ट्रेड ली होगी या एकदम कॉम्पैक्ट साइडवेज ट्रेड उसने ली होगी, डेफिनेटली उसको बहुत ज्यादा लॉसेज हिट होंगे, बार बार स्टॉप लॉस हिट हो रहे थे। एंड अगर आपने साइडवेज यहाँ पे ट्रेड ली होगी तो भी नॉन डायरेक्शनल ट्रेड में आपको बहुत ज्यादा दूर दूर की रेंज रखनी पड़ेगी बिकॉज इतनी ज्यादा कंफ्यूजिंग थी market. But it is fine, अब लॉस हो गया तो हो गया, उसमें कुछ कर नहीं सकते। बट वही है कि मई मंथ का पहला ही ट्रेडिंग <laughs> सेशन था जिसमें हमने लॉस किया है, बट इट इज फाइन, कोई दिक्कत नहीं है। एंड वही मैं उस पर्सन को बताना चाह रहा था, इसलिए मैंने ये एक्सप्लेन किया इस वीडियो में, because I am damn sure वो मेरी सारी की सारी वीडियोस देखते हैं एंड वो ये वीडियो भी देखेंगे एंड ये वीडियो देखने के बाद डेफिनेटली वो मुझे इंस्टाग्राम पे वापस मैसेज करेंगे। देखिए लॉसेज होते हैं, सभी को होते हैं, मुझे भी हुए हैं एंड आप में से बहुत सारे ट्रेडर्स को होते होंगे, बट ऐसे डिप्रेस नहीं होना है, टेंशन में नहीं आना है। It is all part of the business and यही नेचर है स्टॉक मार्केट का, इसको हम अवॉइड नहीं कर सकते। सो, आज की एक बार मैं आपको ट्रेड दिखाऊं, ये मेरी ट्रेड है, इसको रिफ्रेश करके देखेंगे। पुट ऑप्शन ने मुझे थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉफिट दिया 2500 के आसपास का, लेकिन कॉल ऑप्शन ने मुझे 19,800 का लॉस दिया है। अब ऐसा क्यों हुआ? बिकॉज देखिए मार्केट पहले ऊपर जाती है, कॉल ऑप्शन मेरा यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट करती है, फिर मार्केट नीचे आके फिर वापस ऊपर जाती है। तो ना मार्केट डिसाइड नहीं कर पा रही थी कि उसको ऊपर के लेवल पे टिकना है या नीचे के लेवल पे टिकना है। इसी वजह से पहली कैंडल ने जहां पे क्लोज किया है उसी के एग्जैक्टली लेवल पे अभी मार्केट क्लोज कर रही है। मार्केट अपनी रेंज डिसाइड नहीं कर पा रही बिकॉज निफ्टी ने अपना ऑल टाइम हाई तो टच कर दिया एक बार, अब वहां से वो डिसाइड नहीं कर पा रही कि उसको और ऊपर जाना है या उसको अब नीचे फॉल करना है।
इसी वजह से बस ये कंफ्यूजन है मार्केट में एंड इसी वजह से हमारे यहाँ पे बार बार स्टॉप लॉस हिट हुए काफी। And at one point of time ये जो मेरा लॉस आप देख रहे हैं सेवनटीन थाउजेंड का है, ये अराउंड थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास भी था ये लॉस, बट उसके बाद मार्केट थोड़ी सी यहाँ पे स्टेबल हुई, मार्केट ऊपर के लेवल पे थोड़ा सा टिकी, जिसकी वजह से मेरे पुट ऑप्शन ने मुझे थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉफिट दे दिया है। वरना at one point of time तक मेरा यहाँ पे पुट ऑप्शन मुझे अच्छा खासा लॉस दे रहा था एंड ये जो मेरा लॉस है ये अराउंड थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास था। एंड यही देख के मैं बस खुश हूँ कि पैंतीस हजार का लॉस मेरा एटलीस्ट सत्रह हजार में बुक हुआ है। एंड देखेंगे कैसा जाता है, कल तो हम सेंसेक्स यहाँ पे ट्रेड करेंगे एंड पूरा महीना बाकी है अभी, अभी से मैं यहाँ पे कुछ अज्यूम नहीं कर सकता कि मा-, कि पूरा महीना कैसा जाएगा, नेगेटिव जाएगा पॉजिटिव जाएगा, जैसा भी जाएगा देखा जाएगा एंड जो भी होगा वो मैं आपको अपडेट तो करते रहूंगा। जो मैंने इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट मैसेज दिया ये स्पेशली नए ट्रेडर्स के लिए, आज मैंने मार्केट के बारे में इतना ज्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं किया, मैंने बस थोड़ा साइकोलॉजी के बारे में डिस्कस किया एंड जो नए ट्रेडर इतनी ज्यादा मेंटली दिक्कत महसूस कर रहे हैं उसके बारे में मैंने ज्यादा डिस्कस किया, बिकॉज मुझे लगा कि इट इज रियली नेसेसरी कि ये सब जो मेंटली बातें हैं ये सब जल्द से जल्द सीख लें ताकि उनको ऐसी ज्यादा दिक्कत ना हो फ्यूचर में आके। सो आई होप आपने जो भी मैंने बताया है वो पूरा अच्छे से समझ लिया हो एंड उस पर आप इंप्लीमेंट भी करें। So that's it for today. Thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.